सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार सलीम साफ़ी के मुताबिक पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है, बिल्कुल हुआ है, डंके की चोट पर हुआ है, लेकिन 2022 में नहीं बल्कि 2018 में। इस रिजीम चेंज ऑपरेशन में अमेरिका का भी हाथ था, क्योंकि सी पैक और कई दीगर हवालों से nawaz sharif ने सारे अंडे चीनी बास्केट में डाल दिए थे और अमेरिका इन पर शदीद बरहम था। रिजीम चेंज का ऑपरेशन फौज, अदलिया, इलेक्शन कमीशन, मीडिया और नैब ने मिलकर किया। इलेक्शन से कबल फौज और एजेंसियों के आलेकार, मीडिया पर्सन जो आजकल बड़े फौज मुखालिफ और जमहूरियत के चैंपियन बने हुए हैं, कोई स्क्रिप्ट देकर nawaz sharif, Zardari और दीगर सियासतदानों की किरदार कुशी की गई और इमरान खान को मसीहा साबित करवाया गया। हम जैसे सहाफ़ी या चैनल जो इस काम के लिए तैयार न थे, इनका I S P R ने जीना हराम कर दिया और जो आलेकार बने इन्हें नवाजा गया। इस रिजीम चेंज ऑपरेशन की बुनियादें 2010 में रखी गई थीं और बाकायदा आगाज 2014 के धरनों से हुआ था। इसी ऑपरेशन के तहत डॉन लीक्स का मनगढ़ंत ड्रामा तैयार किया गया। इसी के तहत नैब और एजेंसियों को इस्तेमाल करके इलेक्टेबल्स को दीगर पार्टियों से निकाल कर पीटीआई में शामिल करवाया गया। रिजीम चेंज ऑपरेशन के मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत सुप्रीम कोर्ट से व्हाट्सएप के जरिए मखसूस जे I T बनवाई गई। जजेस को ब्लैकमेल करके nawaz sharif वगैरह के खिलाफ मनपसंद फैसले दिलवाए गए। इसी के तहत इमरान खान के जराइम को अदलिया के जरिए साफ कर दिया गया और बैलेंसिंग एक्ट के तौर पर जहांगीर तरीन को नाअहल किया गया। इसी के तहत फवाद हुसैन और अहद चीमा जैसे लोगों को इलेक्शन से कबल गिरफ्तार करवा लिया गया। रिजीम चेंज के इस मंसूबे को कामयाबी से हमकिनार करने के लिए मीडिया का गला दबाया गया। मुझ जैसे सहाफ़ियों के लाइव प्रोग्राम बंद करवाए गए। I S P R के जरिए हम जैसों को निकालने के लिए जियो और जंग का नातका बंद कर दिया। मीर शकील रहमान को अशरों पुराने मनगढ़ंत केस में गिरफ्तार करके कई माह तक पाबंद सलासल रखा गया। तलत हुसैन, नुसरत जावेद और इसी तरह के दर्जनों जेन्युइन सहाफ़ियों पर पाबंदियां लगाकर मेन स्ट्रीम से आउट किया गया। पीटीआई हुकूमत की मीडिया टीमें और I S P R मिलकर रिजीम चेंज ऑपरेशन के हम जैसे मुखालिफ सहाफ़ियों की किरदार कुशी करते रहे। इस पर भी बस ना हुआ तो मतीउल्लाह जान को उठवाया गया, असद तूर को मारा पीटा गया, रिजवान रजी और आमिर मीर वगैरह जैसे दर्जनों सहाफ़ियों की अपने अपने तरीके से जबान बंदी की कोशिशें हुईं। अबसार आलम को गोलियां मारी गईं और हामिद मीर का कई माह तक प्रोग्राम बंद कर दिया गया। दूसरी तरफ वो चैनल्स, एंकर्स और यूट्यूबर्स जो रिजीम चेंज के इस ऑपरेशन में एस्टेब्लिशमेंट के मोहरे बन गए थे, इन्हें हर तरह से नवाजा गया। एक तरफ I S P R की इनायतें थीं और दूसरी तरफ इमरान खान की हुकूमत के लिफाफे थे। यूट्यूबर्स को सब्सक्राइबर तक दिलवाए गए, जिसके जवाब में अदालत, सियासत और सहाफत में फौज की मदाखलत की मुखालफत करने वाले सहाफ़ियों की ये लोग इमरान खान के तर्जुमानों के साथ मिलकर किरदार कुशी करते रहे। उन्होंने पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट जैसी इंसानी हुकूक के लिए जद्दोजहद करने वाली तंजीम को मीडिया से ब्लैकआउट की ना सिर्फ हिमायत की बल्कि इमरान खान के वजीरों के साथ मिलकर इन मजलूमों को इंडियन एजेंट बावर करवाते रहे। रिजीम चेंज ऑपरेशन के तजर्बे को कामयाब बनाने के लिए शाहिद खाकान अब्बासी, अहसन इकबाल, ख्वाजा साद रफ़ीक, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, मिफ्ताह इस्माइल और दीगर सैकड़ों लोगों को नैब के काले कानून के तहत जेलों में डाला गया। एजेंसियों से हीरोइन इकट्ठी करके राना सनाउल्लाह के गले में डाल दी गई। maryam nawaz के कमरे तक का दरवाजा तोड़ा गया। मुस्लिम लीग काफ और एम क्यू एम का पी टी आई से जबरी इत्तेहाद कराया गया। गर्ज इस रिजीम चेंज के लिए ला कानूनियत, बद इखलाकी, इंसानी हुकूक की पामाली, मीडिया की ज़बाबंदी, जबरी कानून साजी और हर मामले में फौजी मदाखलत की तमाम हदूद उबूर की गई। लेकिन रिजीम चेंज के जरिए जिस बंदे को वज़ीर आज़म बनवाया गया वो न सिर्फ ये कि डिलीवर न कर सका बल्कि उल्टा फौज के लिए बदनामी का मौजिब बन गया। बारी बारी दोस्त ममालिक को दुश्मन बनाया और फिर इनका इक्तदार का नशा इतना बढ़ा कि फौज को भी आंखें दिखाने लगे। चुनाचा फौज ने अपनी ये गैर कानूनी और गैर आईनी हिमायत खत्म कर दी, जिसे इस शातिर ने रिजीम चेंज का नाम दिया। पहले कहा गया रिजीम चेंज ऑपरेशन अमेरिका ने किया और कौम को इस नाम पर गुमराह करने और वर्गलाने की कोशिश की। जब हकाइक सामने आने लगे तो कहा कि regime change operation general Qamar Javed Bajwa ने, जो इमरान खान को इक्तदार दिलवाने के लिए रिजीम चेंज ऑपरेशन के सरखेल थे, ने किया है। फिर जरदारी और nawaz sharif पर रिजीम चेंज ऑपरेशन का इल्जाम लगाने लगे। कभी कहा कि मीडिया मेरे खिलाफ रिजीम चेंज ऑपरेशन में इस्तेमाल हुआ। अब नौबत यहां तक आ गई है कि mohsin naqvi को रिजीम चेंज ऑपरेशन का जिम्मेदार करार देने लगे। तमाशा यह है कि फौज की पैदावार फौज को सियासत से बेदखल करने की बात करके जमहूरियत का चैंपियन दिखने की कोशिश कर रहे हैं। वो अपने चंद साथियों की गिरफ्तारी का हवाला देकर वाज़े रहे कि अली वजीर, ताहिर दावर और नकीबुल्ला महसूद का नाम आज भी नहीं ले रहे। वो इंसानी हुकूक के चैंपियन बनने की कोशिश कर रहे हैं। मीडिया के सबसे बड़े दुश्मन और अपने दौर में मीडिया पर सबसे ज्यादा कदगने लगाने वाले इमरान खान और इनके साथी अरशद शरीफ की शहादत के आड़ की आज़ादी सहाफत के चैंपियन बन रहे हैं। लेकिन वो ये नहीं सोच रहे कि तौबा तब कबूल होती है जब पहले इंसान गुनाह का एतराफ़ करे। इमरान खान जमहूरियत के चैंपियन बन सकते हैं, लेकिन जरूरी है कि पहले इन सियासी गुनाहों का एतराफ़ करें जो उन्होंने फौज के कहने पर किए और फौज ने इनके लिए किए। वो इंसानी हुकूक के चैंपियन बन सकते हैं, लेकिन जरूरी है पहले इस जुर्म का एतराफ़ करें कि इनका दौर इंसानी हुकूक के लिहाज से बदतरीन दौर था। वो आज़ादी इज़हार और आज़ादी सहाफ़त के लंबरदार बन सकते हैं, लेकिन पहले ये एतराफ़ गुनाह करें कि इनके दौर में मनपसंद मीडिया को सबसे ज़्यादा लिफाफे दिए गए और आज़ाद मीडिया का गला घोंटा गया। एतराफ़ के बगैर तौबा कबूल नहीं हो सकती और तौबा किए बगैर कितनी भी चालाकी और जादू टोने से काम लें, इमरान खान का बचना नामुमकिनात में से है, क्योंकि मकाफ़ात अमल का कानून अटल है और इंसानों को बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, लेकिन अल्लाह के यहाँ चालाकी और एक्टिंग नहीं चलती।